Hello friends, welcome to my channel Nursing Study. तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Importance Of Psychology For Nurses, कि साइकोलॉजी जो है नर्सेज के लिए क्यों ज़रूरी है। एंड प्रीवियस वीडियो में हम डिस्कस कर चुके हैं साइकोलॉजी के बारे में कि what is psychology and nature and scope and definition. तो ये दो टॉपिक हैं यूनिट नंबर वन में। इसके बाद हमारी यूनिट वन कंप्लीट हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका इंट्रोडक्शन पढ़ लेते हैं। Psychology and nurses. A nurse occupies central position in health care system. तो नर्स क्या है, ऑक्यूपाइज कर रही है central position of a health care system. जैसे कि एक हॉस्पिटल में नर्स क्या कर रही है, मेन जो सोर्स है हॉस्पिटल, जो ऑपरेट कर रहा है हॉस्पिटल, जो काम चल रहा है हॉस्पिटल में, कौन मैनेज कर रहा है, नर्सेज मैनेज कर रही हैं। तो कहने का मतलब ये है कि नर्सों ने जो है वो सेंट्रल पोजीशन ऑक्यूपाइज कर ली है हेल्थ केयर सिस्टम में। She understand herself and others. तो वहाँ पर काम करते हुए वो खुद को भी समझती है और पेशेंट्स को भी समझती है। Physically and mental wellbeing of a patient depend largely on the nurses. जो पेशेंट हॉस्पिटल्स में आते हैं, हेल्थ केयर सेंटर में आते हैं, तो वो लार्जली जो मोस्टली जो है नर्सेज पर डिपेंड होते हैं। क्यों? क्योंकि नर्सेज ही उनकी केयर करती है, उनको फिजिकल सपोर्ट करती है, उनको फिजिकली फिट करती है एंड मेंटली सपोर्ट करती है। तो ज़्यादातर जो पेशेंट्स हैं वो नर्स पर डिपेंड रहते हैं। The nurses has a deal with different people having different problem both physical and mental. तो जो हॉस्पिटल में पेशेंट आते हैं तो सबका बिहेव अलग अलग होता है। कोई नर्स के साथ मिलकर काम करता है, कोई जो है नर्स के साथ आर्ग्यूज़ भी करते हैं। कई पेशेंट्स को जो है नर्सेस के साथ काम करना अच्छा नहीं लगता है, यानी कि वो सपोर्ट नहीं करते हैं नर्सेस को। तो उनको हर तरह के पर्सन के साथ डील करना पड़ता है। तो यहाँ पर यही बोला गया है कि वो जो है हर तरह के लोगों से डील करती है, फिजिकली भी एंड मेंटली पर्सन से भी डील करती है। To serve them satisfactory a knowledge of human psychology is essential. तो इस तरह से जब वो इस तरह के पेशेंट से डील करती है तो उस टाइम पर उनको नर्सेस को जो है उस पेशेंट की साइकोलॉजी को समझना बहुत ज़रूरी है। एक मेंटल पर्सन है जिसका जो दिमागी तौर पर ठीक नहीं है वो पेशेंट, उसको समझकर वो फर्दर ट्रीटमेंट करेगी कि अच्छा इस पेशेंट को इस तरह से हम हैंडल कर सकते हैं, डील कर सकते हैं, या फिर हम इस पेशेंट की इस तरह से केयर कर सकते हैं। तो यानी कि वो उसकी साइकोलॉजी समझती है कि ये पेशेंट कैसे बिहेव कर रहा है, तो हमें उसी तरह से इसको ट्रीटमेंट प्रोवाइड करवाना है।
The study of human behaviour is is of a great value to a student nurse in a numerous of ways. तो ह्यूमन का ह्यूमन के बिहेवियर की स्टडी करना जो स्टूडेंट नर्सेज के लिए वो बहुत तरह तरह से होती हैं। मीन्स कहने का मतलब ये है कि जो साइकोलॉजी की स्टडी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए तो बहुत ही ज़रूरी होता है साइकोलॉजी को समझना, यानी कि एक पेशेंट के साइकोलॉजी को समझना उनके लिए बहुत ज़रूरी काम होता है ये। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट आता है, यानी कि उन्होंने पॉइंट्स में दिया हुआ है कि वो कैसे कैसे जो है साइकोलॉजी कैसे नर्स के लिए हेल्प करती है, यानी कि साइकोलॉजी को समझना उसके लिए क्यों ज़रूरी है। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट है it will help her to understand herself. Means psychology को अगर वो समझती है, इसमें उसी की हेल्प हो रही है, ठीक है, यानी कि उसको हेल्प होगी अगर वो साइकोलॉजी को समझती है, पढ़ती है तो उसमें उसको हेल्प होगी। अगर वो साइकोलॉजी को पढ़ लेती है तो उसको पेशेंट को समझना आसान होगा, एक नॉर्मल पर्सन को समझना आसान होगा, एक मेंटली पर्सन को समझना आसान होगा, एक हैंडीकैप पर्सन को समझना आसान होगा। तो यानी कि उसकी खुद की हेल्प होगी। तो इसमें डिटेल में लिखा हुआ है she will get a insight into her motives, यानी कि इनसाइट मतलब सही गलत, मैंने इसमें हिंदी में भी आपका मीनिंग लिखा हुआ है समझने के लिए। She will get an insight into her motives, यानी कि वो सही और गलत का जो फैसला उसका करना है, निर्णय लेना है उसने कि मैं ये अगर मैं ये स्टेप लेती हूँ ये पेशेंट के लिए सही होगा या गलत होगा। डिज़ायर्स, इमोशंस एंड एम्बिशंस, तो ये कैसे हेल्प करेगा उसके डिज़ायर्स में, उसकी इच्छाओं में, उसके इमोशंस में, ठीक है, उसके एम्बिशंस में। तो ये पूरा उसका यानी कि उसके खुद के लिए हेल्प होगी। By knowing her strength and weakness she can best use her own personality characteristic, यानी कि इससे उसको खुद की वीकनेस पता चलेगी कि मैं जो है इस पेशेंट को हैंडल कर सकती हूँ या नहीं कर सकती हूँ, इसके साइकोलॉजी को मैं समझ रही हूँ या नहीं समझ रही हूँ, यानी कि उसकी स्ट्रेंथ का पता चलेगा कि वो कैसे डील करती है, उसके अंदर इतनी स्ट्रेंथ है कि वो इस तरह के पेशेंट से डील कर सके, या उसकी वीकनेस क्या है कि कई बार मेंटली पर्सन होता है वो हैंडल नहीं कर पा रही है नर्स, नर्स एक हैंडल नहीं कर पा रही है उसको, तो उसकी ये वीकनेस है। तो इससे क्या होता है कि उसकी स्ट्रेंथ और वीकनेस का पता चलता है। Then तो इस तरह से अगर वो स्टडी करती है साइकोलॉजी को तो वो अपनी पर्सनैलिटी को जो है निखार सकती है, यानी कि इससे उसके करेक्टर का पता चलता है कि वो किस तरह की स्ट्रॉन्ग एक नर्स है, स्ट्रॉन्ग पर्सन है, स्ट्रॉन्ग प्रोफेशनल नर्स है, तो उसके करेक्टरिस्टिक का पता चलता है। This will help to direct her own life more productively and relate more easily with others.
Enabling her to control situation and means कहने का मतलब यही है कि अगर वो इस तरह से साइकोलॉजी को वो पढ़ती है तो उसकी क्या होगी, हेल्प होगी, वो डायरेक्ट कर सकती है अपनी लाइफ को, मतलब कि एक पेशेंट को कैसे केयर करना है तो वो एक सही डायरेक्शन में जा सकती है, ठीक है। इससे क्या होगा, प्रोडक्टिविटी यानी कि जो उसके काम करने की क्षमता है और बढ़ेगी, ठीक है, वो जल्दी जल्दी काम कर पाएगी। और और क्या होगा इससे, वो सिचुएशन को कंट्रोल करना सीखेगी, ठीक है, और सेल्फ डिसिप्लिन करना भी सीखेगी। सेकंड पॉइंट इसमें आ जाता है, she will understand her to sorry she will help her to understand other people. तो इसमें क्या होगा, साइकोलॉजी में जैसे कि हम फर्स्ट पॉइंट में हमने पढ़ा है कि वो दूसरे लोगों को समझ समझेगी तो ही उसकी हेल्प होगी। लेकिन यहाँ पर क्या है, इस पॉइंट में क्या बोला है कि वो दूसरे पीपल को भी समझ रही है, यानी कि एक पेशेंट को भी वो समझ रही है। तो साइकोलॉजी क्या करती है, उसको हेल्प कर रही है दूसरे लोगों को अंडरस्टैंड करने में, यानी कि दूसरे लोगों को समझने में साइकोलॉजी उसकी हेल्प कर रही है। It will help her in in personal and professional adjustment with her scientific knowledge of human nature. यानी कि एक नर्स जो है वो पर्सनली जो पेशेंट से डील कर रही है तो वो उस इन्वायरमेंट में एडजस्ट हो रही है, और जो उसकी नॉलेज है वो अपनी नॉलेज के अनुसार जो उसको साइकोलॉजी उसने पढ़ी है, अपनी नॉलेज वो वहाँ पर यूज़ कर रही है और ह्यूमन नेचर को समझ रही है। यानी कि कहने का मतलब यही है कि वो खुद को जो है, खुद को अपना दिखा रही है कि मैं कितनी स्ट्रेंथफुल हूँ, कितनी पावरफुल हूँ कि मैं इस सिचुएशन को संभाल सकती हूँ और दूसरे लोगों को भी मैं समझ रही हूँ, यानी कि दूसरे लोगों को समझकर उसके ऊपर मैं काम कर रही हूँ। She will understand them better and thus achieve greater success in interpersonal relationship. ठीक है, अगर वो एक पेशेंट को सही समझ रही है, अगर उसका बातचीत करने का तरीका अच्छा है, ठीक है, उसने उस पर्सन की, उस पेशेंट की जो है साइकोलॉजी को समझ लिया है कि हाँ मैं इस पर्सन पर्सन के साथ इस तरह से डील कर सकती हूँ, तो क्या होगा, एक उनके बीच में एक रिलेशनशिप बन जाएगा, एक बॉन्ड बन जाएगा एक नर्स और पेशेंट का। She understand the physical and mental mental status of the of an individual. तो इससे क्या होगा, उसका फिजिकल एंड मेंटल स्टेटस का उसको पता चलेगा कि इस पर्सन के साथ हमने कैसे डील करना है, इस पेशेंट की कैसे केयर करनी है। थर्ड पॉइंट आ जाता है इसमें, it will help her to improve situation by helping other solve problem. Means इससे क्या होगा, एक नर्स का जो है हेल्प होगी सिचुएशन को समझने में और जो वहाँ पर प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं उनको समझने में उसकी हेल्प होगी। कैसे? She will act as a problem solver in any condition at any situation. अगर उसे अच्छे से साइकोलॉजी आती है, किसी पेशेंट को समझना आता है उसको, तो वो क्या करेगी, सिचुएशन को जल्दी से समझ लेगी। मान लो एक पेशेंट जो है, एक मेंटली पेशेंट वहाँ पर आता है, एडमिट होता है, नया नया पेशेंट किसी डिजीज़ से या किसी बीमारी से या किसी भी एक्सीडेंट से वो पेशेंट हॉस्पिटल में आता है, तो उस नर्स को पता है कि हमने एक मेंटल पर्सन को, मेंटली इल पर्सन को कैसे डील करना है। तो इससे क्या होगा कि और नर्सेज जिनको नहीं मालूम वो तो वहाँ पर उस पेशेंट के पास भी नहीं जाएँगी। तो इससे क्या होगा, जो वहाँ पर एक प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है, एक सिचुएशन वहाँ पर आ गई है, तो वो उससे क्या करेगी, डील करेगी, जल्दी से जल्दी उस प्रॉब्लम को सॉल्व करेगी, उस सिचुएशन को संभालेगी। A nurse training in education psychology can be effective health educator and help the patient in adjustment and provide social support. Means जो एक नर्स की जो ट्रेनिंग होती है, यानी कि जो साइकोलॉजी की उनको ट्रेनिंग दी जाती है, तो उसमें क्या होगा, वो हेल्प करती है किसमें, हेल्थ एजुकेशन में। यानी कि अगर उसके पास अच्छी साइकोलॉजी की नॉलेज होगी, एक पर्सन को समझने की अच्छी नॉलेज होगी, तो उसके आ, मतलब अगर वो हेल्थ सेंटर में या हॉस्पिटल में काम करती हो तो वहाँ पर अच्छा अपना आउटपुट दे सकती है, यानी कि अच्छे से काम कर सकती है, अच्छे से पेशेंट की केयर कर सकती है और क्या कर सकती है, पेशेंट के साथ अच्छा इंटर इंटर रिलेशनशिप बना सकती है। तो इससे क्या होगा कि पेशेंट को हॉस्पिटल में एडजस्ट करने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती, यानी कि पेशेंट को ऐसा फील नहीं होता है कि वो जैसे हॉस्पिटल, कई बार पेशेंट के साथ ऐसा होता है कि वो हॉस्पिटल में आकर उनको अच्छा फील नहीं होता है, तो वो हॉस्पिटल में रुकना नहीं चाहते, लेकिन उनकी डिजीज़ जो है काफ़ी क्रॉनिक होती है। तो इस इस टाइम पर जो है पेशेंट की साइकोलॉजी को समझकर नर्स जो है पेशेंट को इतना कंफर्टेबल फील कराती है ताकि वो हॉस्पिटल में एडजस्ट कर सके। ठीक, then आ जाता है hospitalise patient and those with chronic illness, यानी कि क्रॉनिक इलनेस मीन्स जो लंबे समय तक बीमारी चलती है, जैसे कैंसर पेशेंट होते हैं, उनका जो है ट्रीटमेंट चलता रहता है, थेरेपीज होती रहती हैं, तो काफ़ी टाइम तक हॉस्पिटल में एडमिट रहते हैं। तो ऐसे पेशेंट के लिए एडजस्ट करना काफ़ी मुश्किल होता है हॉस्पिटल में काफ़ी लंबे टाइम तक। तो नर्सेज जो है वो अपनी साइकोलॉजी एक पेशेंट की समझकर उसको उसी तरह से वैसा ही इन्वायरमेंट प्रोवाइड करवाती है। फोर्थ पॉइंट है इसमें, she will understand the close relationship of a body, mind and spirit. तो यहाँ पर जो है साइकोलॉजी हेल्प कर रही है उसका कि वो बॉडी से कैसे रिलेट करती है, यानी कि वो बॉडी पर क्या साइकोलॉजी जो है बॉडी पर क्या इफेक्ट डाल रही है, एक माइंड पर कैसे इफेक्ट कर रही है, एक स्पिरिट पर यानी कि एक आत्मा पर, दिमाग पर, उसके शरीर पर क्या इफेक्ट डाल रही है। तो इसमें आ जाएगा she will recognise how her emotions affect her body. तो इसमें वो देखेगी कि उसके इमोशंस जो हैं, उसके जो आ, उसके जो भाव हैं जो या आ, कह लीजिए कि उसकी जो फीलिंग्स हैं वो कैसे उसकी बॉडी को इफेक्ट कर रही हैं। And she will recognise the same in her patients. तो और वही चीज़ें जो वो फील कर रही है और जो उसके साथ जो पेशेंट है वो वही वाली फीलिंग जो है पेशेंट कैसे महसूस कर रहा है, यानी कि उसकी नर्स की साइकोलॉजी और पेशेंट की साइकोलॉजी जो है कैसे वर्क कर रही है। This will help to control the life and recognise the similar need in her patients.
तो इससे क्या होगा कि नर्स की हेल्प होगी, यानी कि वो कंट्रोल कर सकती है। अगर उसे वही फीलिंग वो महसूस कर रही है, एक नर्स महसूस कर रही है और वही सेम फीलिंग जो एक पेशेंट महसूस कर रहा है, तो उसको पेशेंट को समझने में आसानी होगी। अगर वो पेशेंट को समझ जाती है तो वो उसको अच्छे से केयर कर सकती है, उसको सपोर्ट कर सकती है, एक पेशेंट को अंडरस्टैंड कर सकती है, देन उसका उसके लिए ट्रीटमेंट करना आसान हो जाता है। ठीक है, तो इसमें यही चार पॉइंट ही थे जो मेन थे इसके अंदर। तो हमारा टॉपिक ये कंप्लीट हो जाता है और हमारी यूनिट भी यहीं पर कंप्लीट हो जाती है। इसके बाद हम सेकंड यूनिट जो है स्टार्ट करेंगे। आई होप आपको ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर आप कमेंट करते हैं तो मेरे लिए थोड़ा ईजी हो जाता है कि हाँ आपको टॉपिक क्लियर हो गया है। तो thank you for watching guys.